आज Bermuda Triangle की Mystery का पर्दाफाश होने जा रहा है। क्या आप भी इस जर्नी का हिस्सा बनना चाहते हैं मेरे साथ और जानना चाहते हैं कि क्यों वहाँ पे एरोप्लेन्स और ships गायब हो रहे हैं? क्या उनकी गायब होने की वजह Bermuda Triangle के ख़राब मौसम है चलिए जाने Bermuda Triangle की इस Mystery को अंदर से।
या नहीं?
इस Mystery को अच्छे से समझने के लिए आपको
Flight 19 के बारे में जानना होगा।
Flight 19 एक डेजिग्नेशन था पाँच General Motors TBM Avengers top bombers का, जो 5 दिसंबर 1945 को Bermuda Triangle में हमेशा हमेशा के लिए गायब हो गया। पहले तो यूनाइटेड स्टेट्स नेवी के बीच और Flight 19 के बीच नेविगेशन टूट गया और उसके बाद वो 14 एयरमैन और 13 क्रू मेंबर्स हमेशा हमेशा के लिए Bermuda Triangle में गायब हो गए। क्या हुआ उस Flight 19 के साथ हुआ? क्या हुआ उन 27 लोगों के साथ? क्या वो आज भी जिंदा हैं?
इन सवालों का जवाब Bermuda Triangle के ही पास है। वो एक ऐसी जगह है।
जहाँ एरोप्लेन्स और ships हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाते हैं। ये सब क्यों हो रहा है और ये हो क्या रहा है वहाँ पे और कैसे हो रहा है, ये सब आज आप इसी वीडियो में जानेंगे the mystery of the Bermuda Triangle में, जिसको आज हम आपके सामने एक्सपोज करेंगे, जानेंगे इसके रीजंस। लेकिन इसकी शुरुआत हुई कहाँ से थी? 11 अक्टूबर 1942 को शिप मारिया में बैठे Columbus ने कुछ अजीबोगरीब लाइटनिंग्स नोटिस की। उन्होंने इस बारे में जिक्र किया और फिर उस जगह का नाम पड़ गया दी Bermuda Triangle, जो Bermuda, Miami और San Juan Puerto Rico से सराउंडेड है, जो एक Equilateral triangle का एरिया कवर करती है।
जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, यहाँ पर अक्सर मौसम ख़राब रहता है, बारिश होती है, बिजली आती है और तूफ़ान आता रहता है। इसलिए कई लोग का मानना है कि यहाँ पे जहाज़ और हवाई जहाज़ के गायब होने की यही वजह है। लेकिन क्या आप लोग जानना चाहते हैं कि Bermuda Triangle की Mystery की क्या वजह है? क्योंकि ऐसे तो बहुत सारे मिस्ट्रीज है पूरी दुनिया में, लेकिन ये इतना फेमस क्यों है? तो फर्स्ट Reason, इस पे बहुत सारी बुक्स पब्लिश हुई। नेक्स्टली बहुत सारे एक्सपेडिशंस जो इन डिसअपियर्ड प्लेन्स और ships को ढूँढने के लिए की गई। और तीसरी मेन Reason है the mystery of Atlantis. ऐसा कहा गया है कि Bermuda Triangle में Atlantis नाम का विकसित शहर हमेशा हमेशा के लिए डूब गया, जिससे Bermuda Triangle को शक्ति मिलती है ये सारे काम करने की। हाल ही में इसका सबूत भी मिला है, Bimini Road जिसे नाम दिया गया है। अब आप न्यूज़ आर्टिकल्स भी देख सकते हैं जिसमें Bimini Road के बारे में जिक्र भी किया गया है। आपकी स्क्रीन पे Bimini Road का एक अंश है, तो इसको देख के पता चल रहा है ये मैन मेड स्ट्रक्चर है क्योंकि रेक्टेंगुलर शेप में कटा हुआ है और ये माइल्स एंड माइल्स अवे तक स्प्रेडेड है। इसलिए कहा गया कि Bimini Road ही जो है Atlantis का अवशेष है। इस बात पर कभी विस्तार से चर्चा करेंगे, लेकिन हम दोबारा आ जाते हैं the mystery of the Bermuda Triangle में। आपके मन में अभी भी यही सवाल घूम रहा होगा कि क्या है bermuda triangle में डिसअपीयरेंस की Mystery का असली Reason, और जो हमारे साइंटिस्ट ने इन रीजंस को खोज के निकाल भी लिया है। लेकिन इसको समझने के लिए पहले आपको आपके सामने एक शिपरेक है मोंटाना का। तो ऐसे ही साइंटिस्ट ने जो है पहले शिपरेक्स की स्टडी की ताकि पता लगा सके उनके साथ bermuda triangle में क्या क्या हुआ था, और फिर उन्होंने चार रीजंस निकाल के दिए। तो चलिए जानते हैं वो चार रीजंस थे कौन से, पर उससे पहले हम एक real life experience जानेंगे एक सर्वाइवल का जो bermuda triangle से बच के आ गए थे। वो एंड्रोस आइलैंड से पाम बीच तक का सफ़र तय कर रहे थे और इसी बीच उन्होंने बहुत अजीबो-गरीब चीज़ें एक्सपीरियंस की और बहुत मुश्किल हो गया था उनके लिए एक पायलट के तौर पर जो है वहाँ से बच के निकलना। पहले तो वो प्लेन में बैठे और उन्होंने सफलतापूर्वक उड़ान भरी। वो बहुत खुश थे और उनके साथ जाने वाले दो लोग भी खुश थे। तभी उन्होंने कुछ अजीबो-गरीब क्लाउडी स्ट्रक्चर को नोटिस किया। इसको देखकर उन्हें थोड़ी घबराहट हुई कि अक्सर ऐसे क्लाउडी स्ट्रक्चर्स जो हैं नुकसान पहुंचा देते हैं प्लेन्स को। फिर भी उन्होंने बहुत अच्छे से सिचुएशन को हैंडल किया। फिर जो है बादल अजीबो-गरीब ढंग के होने लगे। उन्हें जो है एक केव लाइक स्ट्रक्चर दिखने लगा, एक टनल लाइक स्ट्रक्चर बादलों के बीच में, और आसपास कोई रास्ता नहीं था। उन्होंने तय किया कि वो उस टनल के बीच में से निकलेंगे और ऐसा ही उन्होंने किया। इसमें उन्हें बहुत डर लग रहा था, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। वो आगे बढ़ते गए, आगे बढ़ते गए। अब आप अपनी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि उन्हें कैसा स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा था, जिसके आसपास एक स्पाइरल लाइक स्ट्रक्चर घूम रहा था। इसमें उन्हें बहुत डर लग रहा था, समझो उनके सामने उनकी मौत आके खड़ी हो गई थी, लेकिन वो घबराए नहीं और अंत में वहाँ से सफलतापूर्वक निकल गए। और ऐसे ही real life experiences के बेसिस पे जो है साइंटिस्ट ने पहला Reason निकाला, वो था magnetic anomalies की वजह से नेविगेशन सिस्टम्स फेल हो जाते थे और फिर अनफॉर्चुनेटली वो ships और प्लेन्स हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जाते थे। दूसरा मेन Reason ये दिया गया कि वहाँ का ख़राब मौसम ही इस Mystery का ज़िम्मेदार है, जिसकी वजह से ships और एरोप्लेन्स हमेशा हमेशा के लिए गायब हो गए। वो ख़राब मौसम के चलते उनका नेविगेशन टूट जाता था और फिर वही होता था जो Flight 19 के साथ हुआ। फिर थर्ड Reason था aliens का। लेकिन क्या आपको लगता है ऐसा काम aliens कर सकते हैं?
मेरा मतलब ये है कि सिर्फ एक पर्टिकुलर एरिया में ये सारे इंसिडेंट्स वो करवा रहे होंगे, ये थोड़ा सेंस नहीं बनाता है। और फिर जैसा कि हमेशा होता है, एक कॉमन रीज़न दिया गया कि इन सारे प्लेन्स और ships के डिसअपीयरेंस की वजह और कोई नहीं बल्कि human errors थी, जहां पायलट्स के कोऑर्डिनेशन के जो है गलतियों के वजह से बड़े बड़े हादसे हो गए। लेकिन क्या ये थोड़ा फिशी नहीं साउंड करता कि पायलट्स की गलतियों के वजह से इतने बड़े बड़े हादसे हुए? क्योंकि human errors तो हर जगह होते हैं और सिर्फ bermuda triangle में ही क्यों सारे human errors हो रहे हैं? क्यों सिर्फ bermuda triangle में जाने वाले लोग कभी वापस लौट के नहीं आते? कुछ माना जा सकता है लेकिन सब नहीं, इसीलिए मेरे अकॉर्डिंग ये रीज़न गलत है। पर ये तो सिर्फ तीन रीज़न है, चौथा कौन सा है? तो चौथा रीज़न वही पुराना रीज़न है, Atlantis, जिसकी वजह से ये सब कुछ हो रहा है। So it's the time of conclusion और अब समय आ गया है कि मैं आपको बताऊं इन पांचों प्रोमिनेंट रीजंस में से कौन सा सही रीज़न है bermuda triangle की mystery, डिसअपीयरेंस mystery के पीछे। तो अकॉर्डिंग टू मी अगर हम human errors की बात देखें तो तो बिल्कुल गलत हो जाती है, क्योंकि एक स्पेसिफिक जगह थी bermuda triangle में ही सारे पायलट्स human errors करें, ये तो हो ही नहीं सकता ना। तो आपको क्या लगता है human errors की वजह से ये सब कुछ हो रहा है? मुझे तो नहीं लगता। Next reason, bad weather conditions. हाँ, bad weather condition की वजह से बहुत सारे हादसे होते हैं, लेकिन सिर्फ एक स्पेसिफिक जगह पे, फिर वही बात कि सिर्फ एक स्पेसिफिक जगह पे ही सारे हादसे bad weather conditions की वजह से हो सकते हैं, इसीलिए इस रीज़न को सही कंक्लूड किया जा सकता है। aliens और Atlantis के बारे में हम तो कुछ कह सकते नहीं हैं क्योंकि हमारे पास उसका एकदम प्रूफ नहीं है। और मुझे नहीं लगता कि कोई विकसित शहर अगर पानी में डूब गया तो वो ऐसी मिस्टेरिकल पावर्स देगा उस जगह को। इसीलिए मेरे अकॉर्डिंग दो रीज़न सही हैं। जो सबसे परफेक्ट है वो है magnetic anomalies और दूसरा है bad weather conditions. Bermuda triangle में सारे हादसे इन्हीं दो वजह से हो रहे हैं। अगर वीडियो से कुछ नया सीखा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को subscribe करें। Thank you guys.